Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, Delhi police driver के प्रैक्टिस सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस प्रैक्टिस सीरीज में हम लोग रोड सेंस, वाहन रख रखाव रख रखाव, सड़क सुरक्षा, ट्रैफिक नियम, पर्यावरण पॉल्यूशन, जिससे कि 50 क्वेश्चन 50 नंबर के पूछे जाते हैं, तो उसी का हम लोग प्रैक्टिस सीरीज चला रहे हैं। तो इस प्रैक्टिस सीरीज में हम लोग एक क्लास में 25 क्वेश्चन 25 25 मिनट में देखते हैं। ओके, और ये सीरीज है जो आज का है वो चौबीसवां है, यानी कि भाग तेईस तक पहले ही अपलोडेड है क्लासेस, आप लोग जाके वो देख सकते हैं। और अपना जो कंसेप्ट है T P P equal to S, उस पर ये क्लास चलता है। तो ये क्या है, तो प्रैक्टिस से पहले सबसे पहले हम लोग थ्योरी पढ़ाते हैं, जिसमें इंजन क्या है मतलब थ्योरी बताते हैं। उसके बाद उसी को हम लोग प्रैक्टिकल व्यू में दिखाते हैं, यानी ट्रैफिक नियम हो गया, इंजन के बारे में, इंजन काम कैसे करता है, ये सब एकदम वीडियो के माध्यम से या जो प्रैक्टिकल इमेज रहता है उसके माध्यम से देखते हैं। ओके, तो ये दोनों हो गया। उसके बाद ये भी जरूरी है ना कि क्वेश्चन किस प्रकार पूछे जाते हैं, तो वो तीसरा पी है ना, इसमें हम लोग देखते हैं जो ये चला रहे हैं, जो आज पार्ट कितना है, चौबीस है, तेईस जो वीडियो है पहले ही अपलोडेड है ये प्रैक्टिस सीरीज का, तो आप लोग जाके देख सकते हैं वहाँ। ओके, और वो कहाँ उसका प्लेलिस्ट का लिंक कहाँ मिलेगा, तो इसी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ओके, और थ्योरी का भी इसी लिंक यही मिलेगा, प्रैक्टिकल जो प्रैक्टिकल व्यू इंजन वगैरह का देते हैं उसका भी जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा यही वीडियो के। ओके, तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का जो क्वेश्चन है वहाँ से। ओके, और याद रखिएगा कि ये जो T P P equal to S है ये कंसेप्ट मत भूलिएगा, क्योंकि यही T P P equal to S यानी कि जो ये तीनों चीज़ कर लीजिएगा ना तो सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा। और क्वेश्चन हम लोग ये मत सोच लीजिएगा सर पच्चीस क्वेश्चन में क्या होने वाला है, भाई पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन करके मान लीजिए आप लोग बताइएगा ये चौबीस है, और ऐसा पता नहीं जब तक एग्जाम चलेगा तब तक ऐसा प्रैक्टिस जो प्रैक्टिस सेट है वो हम कराते रहेंगे। ओके, तो ऐसे ही पच्चीस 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 करके कितना क्वेश्चन हो जाता है, और सारा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे, और जो भी क्वेश्चन कराते हैं सारा क्वेश्चन भी भी आई है। ओके, तो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या बोला है आज जो आज हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 51 टू 75, यानी कि 25 क्वेश्चन टोटल देखेंगे। तो 51 में देखते हैं, 51 में क्या बोलता है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इंडि इंडिपेंडेंट सस्पेंशन का प्रकार नहीं है। देखिए क्वेश्चन पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या बोला है, प्रकार नहीं है, ये नहीं पूछा है कौन सा प्रकार है। तो सबसे पहले ये, ये सस्पेंशन दो तरह के होते हैं, कौन कौन सा, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। तो देखते हैं कैसे दिखता है। देखिए देखिए ये सब क्वेश्चन कराएंगे, टेंशन मत लीजिए, बताए ना सारा मतलब। देखिए types of suspension, independent suspension, पहले तो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट हो गया, लेकिन डिपेंडेंट सस्पेंशन कितने टाइप के होते हैं वो देखिए, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट सस्पेंशन इस तरह के दिखते हैं और डिपेंडेंट सस्पेंशन इस तरह के दिखते हैं, देख रहे हैं ना। अच्छा कौन होता है तो इंडिपेंडेंट, ज़्यादा यूज कौन किया जाता है तो कौन सा यूज किया जाता है, कौन सा, इंडिपेंडेंट। ओके, तो देखिए इसमें क्या है कि देखिए ये टाइप्स है किसका, इंडिपेंडेंट, नॉन इंडिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। नॉन इंडिपेंडेंट कहने का मतलब ही है डिपेंडेंट होता है। ओके, तो चलिए देखते हैं। तो इसका टाइप्स है, कितने टाइप्स के होते हैं, पांच प्रकार के। तो सबसे पहले ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए में क्या क्या बोला है, उसके बाद यहाँ पे आएंगे। ओके, तो देखिए ऑप्शन ए में बोल दिया है, यहाँ पे क्या बोला गया है, हाँ देखिए डेड एक्सल सस्पेंशन, बी क्या बोला है वर्टिकल गाइड सस्पेंशन, सी क्या बोला है स्विंग आर्म सस्पेंशन और डी क्या बोला है पैरेलल लिंक सस्पेंशन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए वर्टिकल गाइड जो सस्पेंशन है वो एकदम सही है, ये इंडिपेंडेंट साइज इंडिपेंडेंट सस्पेंशन के टाइप्स है, और जो स्विंग स्विंग आर्म सस्पेंशन है ये भी इसी का सस्पेंशन है और स्विंग होता है ये। और उसके बाद देखिए ये पैरेलल लिंक सस्पेंशन है, ये भी इंडिपेंडेंट सस्पेंशन का ही टाइप है, लेकिन जो डेड एक्सल सस्पेंशन है ना ये इसके टाइप नहीं है, ये नॉन इंडिपेंडेंट सस्पेंशन के, के टाइप है। ओके, तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है क्लच का क्या ए, कार्य क्या है। तो क्लच का कार्य क्या है, ऑप्शन क्या बोला है, ऑप्शन ए में बोला है इंजन बॉक्स और गियर बॉक्स को जोड़ना, बी क्या बोला है गियर बॉक्स इंजन बॉक्स और गियर बॉक्स को अलग करना, सी क्या बोला है ए और बी दोनों, डी क्या बोला है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या होगा, सी फॉर चेन्नई, यानी कि ए और बी दोनों। यानी कि क्लच का क्या काम है, एंगेज और डिसएंगेज करना, यानी कि जोड़ना और तोड़ना, जोड़ना और अलग करना, दोनों किसका काम है, गियर का काम है। ओके, तो ये तो हो गया अपना क्लच वाला, क्लच वाला, क्लच पर एक स्पेशल वीडियो थ्योरी क्लास लाए हैं, तो वो क्लास आप लोग नहीं देखें तो जाके देख सकते हैं, उस पर पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। पहले ये पूरा क्वेश्चन सीरीज लगा लीजिए, उसके बाद वो क्लास देखिएगा। ओके, तो उसके बाद देखते हैं फिफ्टी थ्री, हरे तीर एवं गोल हरे सिग्नल का क्या संकेत देता है, यानी कि हरे तीर और गोल हरे सिग्नल का क्या संकेत देते हैं। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए क्या बोला है, दोनों के बीच कोई भिन्नता भिन्नता नहीं है। बी क्या बोला, एक हरा तीर मुड़ने का सुरक्षित मार्गदर्शन मार्ग मार्गदर्शन दर्शाता है और हरी गोल बत्ती का अर्थ है कि मुड़ने से पूर्व तुम्हें आने वाले वाहनों एवं पैदल यात्री, यात्रियों को जाने का रास्ता देना, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि हा, जो हरा तीर है ना वो मुड़ने का सुरक्षित संकेत देता है। हरा तीर मतलब या तो दायां मुड़िए या बायां मुड़िए, यानी ये आपको बता रहा है कि ये आप मुड़ सकते हैं, आगे कोई भी बाधा नहीं है। और हरी जो गोल बत्ती है उसका अर्थ है कि वो ये बता रहा है कि मुड़ने से पूर्व तुम्हें, तुम्हें आने वाले वाहनों या पैदल, पैदल यात्रियों को जाने का रास्ता देना। यानी कि जो ए, क्या होता है कि ये हरी का मतलब क्या है, हरी जिस साइड होगा उस, उस साइड के लोग आ जा रहे हैं, तो वही इस संकेत जो गोल है उसका कहने का मतलब है कि पैदल यात्रियों या जो वाहन जिस साइड हरी बत्ती रहता है उधर रास्ता दीजिए, ये संकेत देता है। ओके, तो इसलिए इसका आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा। सी भी नहीं है, सी देख लीजिएगा, सी भी गलत है और डी भी गलत है, देख लीजिएगा। ओके, देख लीजिए, वीडियो को रोकिए और उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्या है question, air air cooled engine cylinder के बाहर बनी पंक्तियां कहलाती है। तो एयर कूल्ड इंजन मतलब कूलिंग सिस्टम का ही है, तो ए, क्या कहलाती है, तो इसका आंसर ए क्या बोला है फिन्स, बी क्या बोला है कैम, सी क्या बोला है प्लेट, डी क्या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, ए फॉर आगरा, यानी कि फिन्स कहलाता है। ओके, तो देखते हैं कि ये कैसे दिखता है, इमेज के माध्यम से देखते हैं। देखिए इस प्रकार ये दिखता है, कैसे देखिए ये ये जो किसका बात बोला था, ये जो इंजन के ऊपर ऐसा ऐसा पत्ती जो लगा है ना, इसके बारे में बोला है। ये जैसे मोटरसाइकिल में कौन सा कूलिंग सिस्टम होता है, एयर कूल्ड सिस्टम होता है। तो एयर कूल्ड सिस्टम में ये जो ऐसे ऐसे फिन्स, ये डबल इंजन है। ओके, डबल इंजन गाड़ी है, हाई पावर, हाई पावर का गाड़ी है, तो इसमें ओमेगा ज़्यादा चाहिए इसलिए ऐसा बनाया गया है। ये महंगा गाड़ी आता है, मोटरसाइकिल ही है। तो इस तरह का एयर कूल्ड इंजन रहता है, इसमें इस तरह के जो फिन्स रह, इसको जो संरचना बनाया जाता है इसको क्या बोलते हैं, फिन्स बोलते हैं। इसी के कारण क्या होता है, जो इंजन ठंडा होता है। ओके, और जिसको हम लोग एयर कूलिंग सिस्टम बोलते हैं। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखिए 55, राजमार्ग पर चलने के लिए निम्न में से कौन सा नियम सही है। राजमार्ग यानी कि जो राजमार्ग है उस पर चलने के लिए क्या नियम सही है, तो ऑप्शन देखते हैं क्या नियम बोला है। ए बोला है ओवरटेक न करते हुए बाईं ओर से चले, तो ये तो एकदम सही है, ओवरटेक जरूरत पड़ने पर ही करना, ये नहीं जो बार बार ओवरटेक बिना मतलब के करते हुए आगे निकलने के चक्कर में मतलब ध्यान नहीं दे। और हमेशा किस साइड से चलना रहता है, रोड है, रोड के हमेशा बाईं ओर से चल चला जाता है। ब डबल आई ट्रिक याद है ना, वही, यानी कि हमेशा बाईं ओर से चला जाता है। ओके, तो ये तो सही। उसके बाद देखिए खाली तरफ ओवरटेक कर, यानी कि कहीं भी खाली रहेगा वहाँ ओवरटेक कर दीजिएगा कि ऐसा भी नहीं है, तो ये भी गलत हो जाएगा। सी यातायात वाली जगह पर ओवरटेक ना करे, बिल्कुल मतलब ये तो यातायात वाली जगह पर ओवरटेक ना करे, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर एम्बुलेंस हो गया या कुछ हो गया तो वहाँ पर ओवरटेक करना जरूरी है ना, तो इसलिए ये सी भी गलत हो जाएगा। डी क्या बोला, भीड़ जमा होने पर बचने के लिए 50 किलोमीटर की गति से, भीड़ जमा होने से बचने के यानी कि भीड़ न होने के लिए 50 किलोमीटर पर आवर गति से चलाने का पड़े, एकदम गलत है, मूर्खता वाला बात बोल गया है, तो इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, ए फॉर आगरा, यानी कि ओवरटेक न करने करते हुए बाईं ओर से हमेशा चले, किस ओर से, बाईं ओर से। ओके, उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी निम्न में से क्या वायु प्रदूषण, देखिए फिफ्टी सिक्स ये क्या है, ये जीएस का क्वेश्चन है, ये यहाँ पे नहीं वहाँ कराएंगे। ओके, तो देखते हैं निम्न सिग्नल क्या, निम्न सिग्नल को क्या कहा जा, जाता है, तो सिग्नल क्या है, एम्बर लाइट। और ये इस तरह इस तरह का जब ऐसा ऐसा लाइन दे दिया ना तो ये मतलब जलती बुझती समझिएगा, लेकिन यहाँ एम्बर लाइट है, यानी कि एम्बर लाइट क्या है, जलती बुझती हुई। तो इसका ऑप्शन कहाँ पे दिख रहा है, देखिए ए बी सी डी में देखिए कहाँ पे ऑप्शन इसका सही दिख रहा है, देखिए बी है वो बोल रहा है जलती बुझती एम्बर बत्ती, यानी कि देख रहे हैं भुक भाक भुक भाक करते हुए एम्बर बत्ती, इसलिए इसका आंसर बी फॉर। यही अगर रेड लाइट रहता तो ऑप्शन ए हो जाता है। इसलिए ये सब देख के यहाँ पे कितना लोग जो आंसर मार के आ जाएंगे, जलती बुलती जलती बुझती लाल बत्ती, जो कि गलत होगा। इसका आंसर क्या होगा, जलती बुझती एम्बर बत्ती, ऑप्शन बी सही होगा। ओके, उसके बाद देखिए इंजन, ये देखिए फिफ्टी एट, इंजन को पूरी तरह से मरम्मत करने की आवश्यकता कब होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए क्या बोल रहा है, देखिए जब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं ना उस टाइम क्वेश्चन पढ़ लीजिए, उसके बाद आंसर आप खुद से देने का प्रयास कीजिए ताकि आप कभी भूलिएगा नहीं और एग्जाम में भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर पाइएगा। लेकिन हमारे ऊपर ही अगर डिपेंडेंट रहते हैं तो वहाँ जाके इंडिपेंडेंट हो जाइएगा। इसलिए क्या कीजिएगा, पहले आप लोग खुद से आंसर मतलब खोजिएगा, उसके मतलब समझिएगा जी इसका ये आंसर होगा, उसके बाद हम तो आंसर बताते ही हैं डिटेल में। चलिए देखते हैं इंजन की पूरी तरह मरम्मत करने की आवश्यकता कब होती है, तो कब होती है, ऑप्शन ए बोल रहा है स्नेहक तेल की अत्यधिक खपत होने पर, बी क्या बोला है कम दाब होने पर, सी क्या बोला है या, यांत्रिक असफलता होने पर, डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, यानी कि ए भी अगर ये भी ए भी सही बोला है, स्नेहक तेल की अत्यधिक खपत होने पर भी क्या इंजन की मरम्मत करने की आवश्यकता होती है। कम दबाव होने पर भी क्या इंजन मतलब क्या खराब हो गया है, उसका फायरिंग सिस्टम सही से काम नहीं कर रहा है, तो इसलिए जो इस पर भी क्या करना पड़ता है कि आपको मैकेनिक के पास जाना। यांत्रिक असफलता होने पर, यानी कि सही से इंजन काम नहीं करता है, वहाँ पर भी मैकेनिक के पास मरम्मत, इंजन के मरम्मत के लिए जाना पड़ता है। ओके, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली, उपरोक्त सभी। चलिए सिक्सटी, किसी, किसी भी ऑटोमोबाइल में गियर बॉक्स होने का क्या प्रयोजन है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, मतलब और ये पूछ रहा है, क्वेश्चन समझिए कि ऑटो ऑटोमोबाइल में गियर होने का क्या मतलब तात्पर्य है। तो ऑप्शन ए बोलते हैं ज-, जब इच्छा हो तो इंजन से सड़क पहियों को वियोजित करता है, ऐसा होता है क्या? नहीं नहीं, ये तो गलत है। बी क्या बोला, अस्थायी रूप, अस्थायी रूप में गति की कमी करना, क्या गियर से केवल गति कम कर सकते हैं क्या? नहीं, गति कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद देखिए टॉर्क में परिवर्तन, ये भी नहीं होगा। सी गति में परिवर्तन, जब स्पीड बढ़ाना रहता है तो क्या करते हैं, जो टॉप गियर में ले जाते हैं, यानी कि गियर चेंज करते हैं तो किसमें, गति में परिवर्तन करने के लिए, इसके लिए, इसके लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली हो जाएगा। उसके बाद सिक्सटी देखते हैं, गोल मार्ग में, ए, देखिए ये क्वेश्चन पहले भी हम देख चुके हैं, आज भी देखते हैं। गोल मार्ग में घुसने, ए, घुसने पर ए, किसको मार्गाधिकार है, मतलब सबसे पहले मार्ग का अधिकार किसको है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी का बी फॉर बॉम्बे। आपकी दाईं ओर से यातायात को जो पहले से ही वाहन गोल मार्ग में हो, यानी कि मान लीजिए गोल चक्कर है, यहाँ से आप जा रहे हैं तो आपके जो इधर द और ब वाला ट्रिक याद रखिएगा, इधर दाहिना तरफ जो गाड़ी आगे हो या पी, मतलब आगे चला गया है उसको मार्ग पहले मतलब देने का अधिकार है, बाएं वाले को बाद में। ओके, उसके बाद देखिए यह चिन्ह क्या दर्शाता है, तो पहले यह चिन्ह इस त्रिभुज आकार में, ये रेड आकार में रहता है, तो ये क्या होता है, चेतावनी परक संकेत के अंतर्गत आता है। जैसे हम बताए थे कि जो अपना यातायात संकेत है वो कितने तरह के, तीन तरह के, एक होता है आदेशात्मक जो गोलाकार में रहते हैं, चेतावनी परक संकेत जो ये त्रिभुज आकार में रहता है, और सूचनात्मक पर जो कि किस आकार में, चतुर्भुज आकार में यानी कि आयत आकार में रहता है। ओके, और ये ब्लू कलर का रहता है और ये दोनों रेड कलर का रहता है। ओके, तो ये तो हो गया, लेकिन यह बोला है यह चिन्ह क्या दर्शाता है, तो यह चिन्ह क्या दर्शाता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी वन का, सिक्सटी वन का correct answer C for Chennai, यानी कि साइड रोड बाएं है। कहाँ, साइड रोड बाएं है। उसके बाद सिक्सटी टू देखते हैं, वाहन मार्ग पर एक लगातार अकेली पीली सफेद रेखा क्या सूचित करती है, तो क्या सूचित करती है बताइए, ये सिक्सटी टू का आंसर दीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि पार्क क-, ये सी हो जाएगा, पार्क करना निषेध, यानी कि आप वाहन को पार्क नहीं कर सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए वाहन मार्ग पर आयताकार चौखोने में एक दूसरे को काटती हुई पीली विकर्ण रेखाएं यह क्या सूचित करती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहले आंसर आप लोग दीजिए उसके बाद हम देते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि ए और बी दो, दोनों। तो ए क्या बोल गया है देखते हैं। वाहन को इस इसको तभी पार करना चाहिए जब उन्हें पीले चौखेन चौखाने यानी कि चौखाने के आगे स्पष्ट स्थान हो, यानी कि पर्याप्त जगह हो, तभी वाहन को पार करना चाहिए। उसके बाद क्या है, वाहनों को इस इस पर थोड़े समय के लिए भी रोकने की अनुमति नहीं है। जो बनाया जाता है आयताकार चौखे चौक चौकोने होता है जो कि एक दूसरे को काटती है, उस पर वाहन को मतलब रुकना मतलब मना ही है, वहाँ पे वाहन नहीं रोक सकते हैं। उसके बाद देखिए सिक्सटी फोर क्या बोले, आ, आ, यातायात पथ की चौड़ाई कितनी होती है? जो यातायात पथ है, जो सड़क है, उसकी चौड़ाई कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी फॉर दिल्ली, यानी कि 12 फुट का जो एक तरफ का जो साइड रहता है, यानी टू लाइन हो गया तो 24 फीट हो गया, अगर वही एक साइड हो गया तो कितने बारह, बारह फीट है। ओके, तो इसलिए यातायात पथ की चौड़ाई कितनी 12 फीट रहता है। उसके बाद देखिए दिल, दिल्ली में अस्थायी रूप से पंजीकृत वाहन को चलाने की वैधता का समय कितना है? तो इसका समय कितना है, तो 65 का correct answer A for Agra, यानी कि एक माह के लिए होता है। ओके, तो उसके बाद देखिए 66 देखते हैं, सीएनजी का पूर्ण रूप, पूर्ण रूप क्या है, यानी कि सीएनजी का फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो सीएनजी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, कंप्रेस नेचुरल गैस। तो ये कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑप्शन बी में, यानी कि कंप्रेस नेचुरल गैस। ओके, उसके बाद देखिए डॉट थ्री ग्रेड है, यानी कि ऑयल जो डॉट वन डॉट टू आता है ना डॉट थ्री करके, तो डॉट थ्री किस ग्रेड के ऑयल है, तो ये किसका होता है, तो इसका आंसर ए फॉर यानी कि ब्रेक द्रव है, ब्रेक ऑयल होता है, जिसको हम लोग डॉट थ्री बोलते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि इंजन सामान्यतः कर, क्रैंक करता है परंतु चालू नहीं होता है तो गड़बड़ी हो सकता है। तो देखते हैं ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए क्या बोला है, ईंधन का अभाव, बी क्या बोला है, प्रज्वलन, यानी कि पहले जो स्पार्क मार, अगर पेट्रोल इंजन है तो स्पार्क मारने से पहले ही जो जल उठता है जिसको नॉकिंग बोलते हैं वो बोलते हैं समस्या। उसके बाद अत, अति चौकिंग, यानी जिसको चौकिंग बोलते हैं चौकिंग, या डी बोला उपरोक्त सभी। तो ये इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली, यानी कि जो क्रैंक होने की जो अगर मान लीजिए परंतु चालू होता है लेकिन केवल फक फक करके रुक जाता है ना, तो ये तीनों के कारण ए बी सी दोनों तीनों के कारण हो सकता है, ये तीनों गड़बड़ी आ सकता है, या कोई एक गड़बड़ी भी आ रहा है ना इस तीनों में से, तो इंजन मतलब चालू होके और फिर बंद हो जाता है। यानी देखते हैं ना कभी कभी इंजन स्टार्ट करते हैं तो मतलब चालू होता है और वो क्या हो, हो जाता है, बंद हो जाता है। उसके बाद 69 में देखते हैं, एसी सिस्टम में ताज़ा हवा का ग्रहण आमतौर पर होता है, तो कहाँ से होता है? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग दीजिए, ए बी सी डी है, तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि आगे के बम्फर के नीचे से। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद देखिए, पर्यावरण को वाहनों से होने वाले प्रदूषण से बचाने के लिए निम्न, निम्न, निम्न में से क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए, ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए बोला है अपने टायर की परत सही हो, बी क्या बोला है अपने वाहन की समय समय पर मरम्मत, और सी क्या बोला है नीचे वाले, ए, नीचे वाले गियर पर वाहन न चलाए, और डी उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली, यानी कि ए भी सही बोला है, टायर की परत सही होनी चाहिए, ये ना कि टायर अलबल लगा लीजिए जो कि मतलब घर्षण मतलब घिसता ज़्यादा हो तो वो कारण भी मतलब पॉल्यूशन ज़्यादा होता है। बी भी सही बात है, अगर सही सही टाइम टाइम पे मरम्मत नहीं कीजिएगा तो क्या होगा कि जे कभी मोबिल धुआं फेंकने, मोबिल जलता है तो धुआं फेंकने लगता है और तो इस तरह की समस्या आ जाते हैं। और उसके बाद जो नीचे वाला गियर है उस गियर पे हमेशा गाड़ी नहीं चलाना चाहिए, गियर हमेशा सिचुएशन के अनुसार चेंज करते रहना चाहिए। ओके, जब नीचे वाला गियर कब लगाना, जब स्टार्टिंग करते, स्टार्ट करके जब गाड़ी को स्टार्ट करके चलाते हैं उस टाइम, उसके बाद उसको टॉप गियर पे ले जाए। ओके, उसके बाद आदेशात्मक सड़क चिन्ह होता है, आदेशात्मक यानी कि ये आयताकार आकार में, मतलब आयताकार बोलते हैं, वृत्ताकार आकार में रहता है। वही जो चेतावनी परक वो किस आकार में रहता है, त्रिभुज आकार में। और सूचनात्मक यानी कि जो सूचना देता है वो किस आकार में रहता है, आय, जो चौकने यानी कि आयत आकार में रहता है। और ये किस कलर के रहता है, तो ये कलर नीला कलर के रहता है और ये दोनों रेड कलर के, इसलिए इसका आदेशात्मक पूछा है तो ये किस कलर में होगा, वृत्त में होगा। ओके, उसके बाद देखिए निम्न में से सड़क चिन्ह मार, दोहरा मार्ग, मतलब दोहरा मार्ग कहाँ पे दिख रहा है, देखिए यहाँ पे आपको दोहरा मार्ग केवल इसमें ऐसे ऐसे और एक मार्ग हो गया, यानी कि दोहरा मार्ग। देखिए इसमें क्या है, इस क्वेश्चन भी दोहरा मार्ग समाप्त पूछा है, तो देखिए दो मार्ग आया, यहाँ पे देखिए दो मार्ग आया और फिर एक मार्ग में हो गया लीन, तो इसलिए इसको, इसका आंसर डी फॉर दिल्ली हो जाएगा। ओके, तो आज का जो क्वेश्चन है यहीं तक रहने देते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन है तो ये सब देखेंगे। आज थोड़ा दिक्कत है, प्रॉब्लम है, तो आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं और नेक्स्ट क्लास में पूरा हंड्रेड पूराएंगे। देखिए है ना, ये मतलब टोटल हंड्रेड क्वेश्चन करा देंगे। ओके, और इस तरह जो प्रैक्टिस ये सीरीज है वो चलते रहेगा, मतलब कब तक, तो जब तक एग्जाम ना हो जाए। और यही प्रैक्टिस सीरीज से जितना भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो जितना क्वेश्चन रहेगा यही प्रैक्टिस सीरीज से। ओके, तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।